करीम फोटोग्राफी आज हम बात करेंगे मोबाइल फोटोग्राफी के बारे में कहीं पर सुना था के बेस्ट कैमरा वो होता है जो आपके साथ होता है और आपके पास होता है और वो होता है आपका मोबाइल कैमरा इस वीडियो में ज्यादा इन डिटेल नहीं जाओंगा मैं बेसिक मोबाइल फोटोग्रिफी के बारे में बात करूंगा रूल अव थर्ड के बारे में बात करूंगा आजकल हर मोबाइल में मैंनुल मोड आ चुका है और प्रोफेशनल कैमरा वाले ओप्शन्स भी आ चुके हैं इसमें मैं बिल्कुल चोटा सा रखोंगा और मेक शूर करूंगा जिनको बिल्कुल भी नहीं पता बेसिक उनके लिए ये वीडियो रहेगा आप लोगों को ये पसंद आए अचा जब भी आप अपने मुबाइल से फोटोस लें तो मेक शूर करें के आप अपने कैमरे का लेंस इसको जरूर साफ कर लें अपने कब साफ किया था तो मेक शूर सबसे पहले आप इसको साफ कर लें फिर उसके बाद फोटोस ले वरना फिर आपको पता नहीं चलेगा क्यों बलर इमिज़े सा रहे हैं ना लेट्स टॉक अबाओ रूल अव थर्ड्स ब्रेकिंग इन इमेज इंटो थर्ड्स बोथ होरिज़ोंटली एंड वर्टिकली रूल अव थर्ड्स को समझने के लिए आप अपने क्यामरा सेटिंग्स में जाकर इस ग्रिट को आउन कर लें आउन करने के बाद यह कुछ इस तरह दिखाई देगा और यह जो लाइन जहां पर इंट्रेक्ट हो रहे हैं इसे कहते हैं पॉइंट अफ इंट्रेस्ट अगर मैं सेंटर में यहां पर इस तरह आगर ठैरूंगा और आप लोगों से बात करूंगा तो अगर मैं इस तरह इस पॉइंटर इंट्रेस्ट पर यहां पर आजाओं तो ज्यादा बहतर लेगा अगर आप देख सकते हैं मेरे पीछे बैग्राइंड भी अगर आपको देख रहा है और साथ में इमेज भी देख रहे हैं और यह एक इंवार्मेंट भी दिखाएगा साथ में और बहुत देखने बालों को भी अच्छा लगेगा और बहुत बड़ी महने से बनाया है इसको तो जरूर इसका भी वीडियो आप देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है यह कहीं पर स्क्रीन पे ऊपर आ जाएगा या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूग तो यह वीडियो भी ज़रूर देख लेना अचा अगर मैं मेरी बात करूं तो अगर आप इन दोनों फोटो को कंपेर करेंगे तो लेफ वाली फोटो में बाइसाफ सिर बैठे हुए है राइट वाली फोटो अगर देखो तो यह ज्यादा कम्यूनिकेट कर रही है इस केस में देखो तो यह पता चल रहा है कि यह मौज की दुगान है और भाई साब मौज बेच रहे हैं और हाँ इनको जज मत करो सिर्फ एक फोटो के लिए माज निका ले एक और एक्जाम्पल इनसे मिली है यह है हमारे तरकारी वाले समय भाई अगर आप मोबाई से वीडियो या फूटो ले रहे हो तो इस तरह से ले सकते हो या फिर आप रूल अव थर्ट्स को इस्तेमाल करते हुए कुछ इस तरह से फोटो या वीडियो ले सकते हैं बैगरांन को अच्छी तरीके से आप दिका सकते हो कलरफुल वेजटीबल दिखा सकते हो वैसे ज़रूरी है नहीं आप इस रूल को strictly follow करें कि आप किसी तरह के भी composition को आप इस्तिमाल कर सकते हो, it's up to you आपके creativity के उपर है, आप किसी भी तरह से आप इसको use कर सकते हो बट आपके background में बहुत कुछ elements हो, आप उसको दिखाना चाहते हो obviously आप main subject को भी importance देना चाहते हो, लेकिन उसके साथ अगर आपके पास background में बहुत सारी चीज़ें मौजूद हो, तो why not आप उसको ज़रूर use करें एक और tip put your mobile phone on airplane mode जब कभी भी आप photos या videos ले रहे हैं, तो make sure करें कि आपका phone airplane mode पे हो वरना आपके किसी भी दोस्त का phone किसी भी वक्त आ सकता है और सबसे एहम चीज़ वो है light, आप make sure करो जहां पर भी आप photography कर रहे हो वहाँ पर अच्छे से light हो ये बहुत ज्यादा important है, आप किसी भी दर आगी photography करो, light होना बहुत जरूरी है, तो ये वीडियो था mobile photography और rule of thirds के बारे में उमीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करके और कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप परदी बार देख रहे हैं मेरा ये वीडियो तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मज, see you in the next वीडियो आज कोना है वालो प्याज सवर पर में साथ किलो प्याज सवर पर में साथ किलो प्याज समझ होनगा कर दो किलो